नमस्कार फ्रेंड्स, थायराइड ये कॉमन प्रॉब्लम हो गया है, बट इसका निवारण रूट से निकाल सकते हैं। अगर आप इंग्लिश मेडिसिन यूज़ कर रहे हो, एलोपैथिक मेडिसिन यूज़ कर रहे हो, जब तक आप यूज़ कर रहे तब तक कंट्रोल में रहता है, कब तक उसका कोई एंड नहीं है। इसलिए योगा में थोड़ा सा प्राणायामा, मुद्रा और एक्यूप्रेशर पॉइंट्स, इससे हम रूट से निकाल सकते हैं। सो, ये इसके लिए मैं प्राणायाम बताने जा रही हूँ आज, और Yoga Mudra बताऊंगी और एक्यूप्रेशर पॉइंट्स, ये तीनों आराम से सिखा दूंगी। मुझे था योगा, मुझे था ये थायराइड, तो मैंने पूरा रूट से निकाल दिया, वही आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। बाय the way, my मेरा नाम है Devika Bhatnagar, doctor Devika Bhatnagar. I am soft skills trainer, motivational speaker. थोड़ा योगा के ऊपर भी थोड़ा जानकारी मुझे अच्छी तरह से है, जितना है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ठीक है ना। चलिए, अब थायराइड है बोल के कैसे पता लगेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखेंगे हम। थायराइड है बोल के उसका कोई सिम्टम्स होता है, वो सिम्टम्स जब आपको सीवियर दिखता है, ज़्यादा दिखता है, तब एक बार आप थायराइड का टेस्ट कराइए। अगर है बोले तो उसका इलाज कराना पड़ेगा। सिम्टम्स क्या है? बहुत वीक लगना, बहुत कमज़ोर होना और फैटिग लगना, लैग और कंसंट्रेशन भी बिल्कुल ही डाउन हो जाना, एंड बिना खाना खाए ज़्यादा वेट बढ़ना, वजन बढ़ना, और स्वेटिंग, बहुत ज़्यादा एक्सेस स्वेटिंग होना, पसीना ज़्यादा आना, और बाल टूटना, ज़्यादा बाल टूटना, और एनीमिया, ब्लड कम हो जाना, ये पूरा सिम्टम्स थायराइड का ही है। इसमें कोई भी सिम्टम ज़्यादा लगे तो आप ज़रूर डॉक्टर के पास जाके एक बार टेस्ट कराइए। थायराइड में दो टाइप्स है, एक हाइपोथायराइड, हाइपरथायराइड। जो भी थायराइड है वो कंट्रोल में रहना, एक्सेस नहीं होना, कम नहीं होना, ज़्यादा नहीं होना, कम कम नहीं होना। ऐसा होने से एक पूरा प्रॉब्लम्स शुरू हो जाता है, इसलिए इसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। किसको हो जाता है थायराइड? मैक्सिमम महिलाओं में ज़्यादा होता है, क्योंकि एज के हिसाब से हार्मोनल चेंजेस जो होते हैं ना, उस उसकी वजह से थायराइड ज़्यादा हो रहा है आजकल। तो थायराइड को कंट्रोल करना बहुत आसान है। मैं चार तरीके की आपको प्राणायाम सिखाऊंगी, ये डेली करिए आप, हार्डली दस मिनट से ज़्यादा नहीं लगता है। ये चार प्राणायाम पहले इस पर फोकस करेंगे, इसके बाद Acupressure Point बताऊंगी और मैं एक Yoga Mudra भी बताऊंगी। पहले प्राणायाम पे फोकस करेंगे। फर्स्ट प्राणायाम उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम सिंपल है, बट थोड़ा समझ लीजिए, ध्यान रखिए, इजीली समझा दूंगी मैं। उज्जयी प्राणायाम में हमने इनहेल करते हैं, सांस जोर से लेते हैं, नोज से, ज़्यादा जितना हो सकता उतना सांस लेंगे। इसको लॉक करेंगे, चिन लॉक बोलते हैं, मतलब सांस लेने के बाद सेकेंड स्टेप में ये चिन को लॉक करना। लॉक मतलब सांस अंदर है, इसको ऐसा कर दिया, मतलब सांस को रोक दिया हमने। जब ऐसे सांस को रोकते हैं लंग्स में रह जाता है सांस, ओके, लंग्स में रह जाता है। अराउंड दस या नहीं पंद्रह तक काउंट करके आप ऐसे रखिए। इसके बाद चिन अनलॉक करके ऊपर उठा के लेफ्ट नोट्स नोस्ट्रिल, लेफ्ट नोस्ट्रिल से बाहर स्लोली हवा निकालना है। तीन स्टेप पे इनहेल कर रहे, चिन लॉक कर रहे, एक्सहेल कर रहे, ठीक है ना। एक बार प्रैक्टिकल देखिए। ये कोई भी प्राणायाम करना हो चिन मुद्रा लीजिए, ऐसे ये लैप गोदी में रख लीजिए ऐसे, या नीस पे रख लिए। और इम्पॉर्टेंट थिंग है कि प्राणायाम करने के लिए आप सुखासन, पद्मासन, वज्रासन कोई भी आसन यूज़ कर सकते। नीचे बैठ नहीं सके तो आप चेयर में बैठ सकते। चलिए प्रैक्टिस करते हैं। First step inhale, second step chin lock, third step exhale from left nostril, right. ये बॉडी हमेशा स्ट्रेट रखना है, कंधे नहीं झुकना, ना सिर नहीं झुकना, कुछ भी नहीं झुकना, स्ट्रेट बैठना। पीछे जो रीढ़ है ना वो बैक बैकबोन स्ट्रेट एकदम, ठीक है। और एक बार ये है उज्जयी प्राणायाम पांच बार। ये बहुत बढ़िया प्राणायाम है, specially for thyroid. Not only thyroid, general कोई भी कर सकते हैं। जिसको थायराइड नहीं है वो आएगा नहीं, जिसको थायराइड है वो कम हो जाएगा। उज्जयी प्राणायाम बहुत ही यूज़फुल है। और सेकंड प्राणायाम जाएंगे हम कपालभाति। ये प्राणायाम ऑलरेडी मैंने सिखा दिया, वैसे एक बार देख लीजिए। कपालभाति में कुछ भी नहीं है, हमने अपना सांस जो है जोर से एक्सेल करना है, एक्सेल फोर्सफुली। सेम चिन्ह मुद्रा लेंगे, देखिए आप स्ट्रेट ऐसे रखेंगे, आ, हमेशा की तरह आँख बंद करेंगे, फोर्सफुली एयर हम बाहर छोड़ेंगे, ठीक है। और सांस लेने पे कुछ भी ध्यान नहीं देना, वो ऑटोमेटिक होता रहता है, बट छोड़ने में, सांस छोड़ने में, एक्सेल करने में ज़्यादा हम कंसंट्रेट करेंगे, ऐसा ही।
आपको कैमरा में दिख रहा कि नहीं, जब ये उज्जयी प्राणायाम करते तब ये जो पेट है ना, पेट और छाती, ये दो बहुत हिलता है, जोर जोर से हिलता है। और ये फोर्सफुली हम कर रहे ना, ये इसका थायराइड पे भी बहुत फ़र्क पड़ेगा। ये कितने देर करना है, दो मिनट कर दीजिए डेली, दो मिनट बस इनफ। और ये उज्जयी प्राणायाम करते वक्त आपको फोकस पूरा एक्सेलिंग पे ही होना है, दो मिनट आप करिए। उज्जयी सॉरी ये वाला कपालभाति है ना, कपालभाति में और एक बड़ा बढ़िया फ़ायदा है वेट लॉस करने के लिए। जिसका वजन ज़्यादा है वो कम करना चाहते हैं, वो लोगों के लिए भी ये वाला बहुत ही बढ़िया प्राणायाम कपालभाति आप ट्राई करिए, पाँच मिनट दस मिनट भी कर सकते अगर सीरियसली आप वजन को घटाना चाहते हैं, ठीक है ना। ये है कपालभाति। और थर्ड वाला है भ्रमरी प्राणायाम। भ्रमरी प्राणायाम में भ्रमरी का मतलब हनी बी, और भ्रमरी की तरह हनी बी की तरह हम साउंड आवाज़ यहाँ से निकालेंगे, ठीक है ना। हम आँख बंद करेंगे ये दो फिंगर से, मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर, इससे आँख बंद करेंगे और थंब फिंगर से कान बंद करेंगे। पहले हम सांस लेंगे, सांस को रोक के आवाज़ निकालना है। जब आवाज़ निकाल रहे तब ना सांस ले रहे ना सांस छोड़ रहे, ओके। इसके बाद आवाज़ पूरा निकालने के बाद इसके बाद हवा बाहर निकालेंगे, एक्सेल करेंगे। पहले इनहेल, साउंड अंदर ही रखे, पूरा एयर पूरा अंदर रख के आवाज़ निकालेंगे स्लोली। इसके बाद जब हाथ निकालेंगे तब भी हमारा एक्सेल होगा। एक बार देखिए। नॉर्मली छोड़ दिया, जितना हो सके तो उतना देर रखिए आप। ये वाला है भ्रमरी प्राणायाम, ये पांच बार करिए, पांच बार, ओके। इसके बाद नाड़ी शोध प्राणायाम। नाड़ी शोध यानी अनुलोम विलोम, ये बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं। हम लेफ्ट साइड से सांस लेंगे, राइट साइड से छोड़ेंगे, फिर राइट साइड से सांस ले लेंगे और लेफ्ट साइड से छोड़ेंगे। इनहेल एक्सेल, इनहेल एक्सेल, ऐसे करेंगे। और बात याद रखिए, स्लोली इनहेल करिए, स्लोली सांस लीजिए, सांस को चार काउंट तक अंदर ही रखना है। इसके बाद स्लोली छोड़ेंगे, फिर इधर से स्लोली इनहेल करेंगे, चार काउंट रखेंगे, इसके बाद स्लोली बाहर छोड़ेंगे। एक बार ध्यान रखिए। इसके लिए हम ये दो फिंगर बंद करेंगे, showing finger, index finger and middle finger, and काम पूरा ये दो फिंगर से चलाएंगे, रिंग फिंगर, थंब फिंगर, ठीक है ना। फिर पहले लेफ्ट से स्टार्ट करेंगे, चिन मुद्रा, स्ट्रेट बैठना, ये काउंट कैसे करेंगे, एक बार इनहेल एक्सहेल करो तो ए एक काउंट है, फिर inhale and exhale second count है, दस काउंट्स, दस बार काउंट करके आप करिए, बस इतना ही। टोटल हमने चार टाइप का प्राणायाम सीख लिया। फर्स्ट वाला उज्जयी प्राणायाम पांच बार करना है। सेकंड वाला है कपालभाति, कपालभाति दो मिनट। थर्ड वाला भ्रमरी प्राणायाम, ये भी पांच बार करना है। लास्ट वाला नाड़ी शोधा अनुलोम विलोमा, ये दस काउंट, ठीक है ना। पूरा मिला के कुल मिला के दस मिनट से ज़्यादा तो होगा ही नहीं आपका। इसके बाद Acupressure Point बताऊंगी। पूरा हमारा बॉडी का कहीं ना कहीं पार्ट्स ये हाथ पे ही है, हथेली पे है। इसमें Acupressure Point है, इधर आता है। ये है ना थंब फिंगर, दिख रहे थंब फिंगर का ये जो लाइन है, इसके बाद जो पोर्शन है ये पूरा इधर ही थायराइड का पॉइंट है, गले का पॉइंट है। इसको क्या करना, ऐसे दबाते रहना, ये थंब फिंगर से इधर दबाते रहना ऐसे, जितना हो सके तो उतना, बहुत ही ज़ोर से भी नहीं, तो ऐसे थोड़ा सा इसको दबाते रहना। खाली काम करते वक्त, किसी से बात करते वक्त, टीवी टीवी देख रहे हो या कुछ का कर रहे हो, ऐसे बातचीत कर रहे फैमिली मेम्बर्स के साथ, तब भी ऐसे गोदी में कहीं ना कहीं रख के दबाते रहना, किसी को पता भी नहीं लगेगा आप कर रहे बोल के। तो और ये पॉइंट की ये दबाने के बाद आप और थोड़ा फोर्सफुली थोड़ा सा फ्रिक्शन दे सकते हैं, जैसे ऐसे पकड़ के इसको ऐसा कर, यानी ऐसा पकड़ के ऐसा दबाना, इसको जोर जोर से हम रगड़ेंगे ऐसे, उससे भी थोड़ा थायराइड पॉइंट का कुछ फ़ायदा होगा। थायराइड पॉइंट है ना, ये लेफ़्ट हैंड हो गया। ऐसा ही राइट हैंड भी, राइट हैंड में भी पहले दबाएंगे हम अच्छी तरह से इसको, ऐसे थंब फिंगर से अच्छा दबना आता है ना, तो ऐसे दबाएंगे इधर। इसके बाद फिर इसको फ्रिक्शन देंगे, इसको ऐसे पकड़ के रख देंगे, ये दो दो मिनट बस से, इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं। और इसके बाद मैं आपको शंख मुद्रा बताऊंगी। शंख मुद्रा थायराइड के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मुद्रा है। क्या करना थोड़ा ध्यान रखिए, इतना आ, मुश्किल तो नहीं है। एक हाथ ऐसा दिखाएंगे, एक हाथ उल्टा दिखाएंगे, ठीक है। अब ये वाला हाथ से थंब फिंगर को लॉक करेंगे, ये वाला फिंगर है ना, मोटा फिंगर, इसको लॉक करेंगे, ऐसे पकड़ लिया ज़ोर से। इसके बाद ये चार फिंगर है ना, उसको इसके ऊपर इसके ऊपर हम प्लेस करेंगे ऐसे। इसमें जो लंबा फिंगर है ना, मिडिल फिंगर, उसको ये थंब फिंगर से टच कराएंगे।
ये बाकी पूरा फिंगर्स ऐसे लॉक हो गया है ना, शंख लग रहा ना ये, इसलिए शंख मुद्रा बोलते हैं। इसको क्या करना, हम गोदी में रखना है। गोदी में रख के आप अपना काम करते रह सकते, यानी आप यो कौन सा आसन, पद्मासन, सुखासन, वज्रासन में ऐसे बैठ के गोदी में रख के, टाइम वेस्ट नहीं होना ना, इसलिए आपको त्राटक में एक बताई थी मैंने, वो है इनर त्राटक, वो कर सकते साथ साथ में। इनर त्राटक का मतलब क्या है, हमारा फोकस पूरा ये बिंदी पे, ये एरिया पे रहता है, दो आईब्रोज के बीच में ये वाला एरिया पे रहता है। कुछ भी नहीं सोचना है, कोई शांत वाला प्लेस देखिए, कोई कोई डिस्टर्ब ना करे, शंख मुद्रा लगा के रखिए, हाथ लगा के गोदी में रख के आँख बंद करके इस पे फोकस करिए, कुछ भी थॉट्स नहीं है ऐसे। आपका मेडिटेशन हो रहा है, त्राटक मेडिटेशन हो रहा है, साथ में शंख मुद्रा भी है। ये ऐसे पाँच मिनट तक बैठ जाइए, दो काम हो जाता है। पाँच मिनट के बाद क्या करना है, ये ऐसा करे थे ना, अब ऐसा करिए, दूसरा हाथ, ठीक है ना, ऐसे थंब फिंगर को लॉक कर दिया, फिर इसको प्लेस कर दिया, इसको ऐसे पकड़ लिया, ठीक है, फिर दोबारा शंख बन गया, फिर इसको रखिए, फिर से इनर त्राटक करिए। पीसफुल लगता अच्छा आराम से। इधर इनर त्राटक हो रहा है, वन साइड से शंख मुद्रा भी लगा के रखा है। बहुत आसान है ना, दो फायदा है, कुछ भी नहीं है। हेल्थ अच्छा हो तो सब कुछ अच्छा लगता है, पैसे ना हो तो भी कुछ भी गाड़ी चलेगा, मगर जब हेल्थ डाउन होगा तब पता लगता लाइफ क्या है। इसलिए बचा के रखिए जितना हो सकता उतना। खाना कम खाइए, खुश रहिए, टेंशन मत रखिए। ऐसे yoga, pranayama, meditation part of the life, जैसे हम खा रहे, नहा रहे, ब्रश कर रहे ना, ऐसे ये भी पार्ट ऑफ द लाइफ करिए, हो जाता अच्छा, आराम से हेल्दी रहते हैं, कोई टेंशन नहीं है, खुश रहेंगे आप। मैं यही चाहती हूँ। वीडियो फ़ायदा है, वीडियो से कुछ फ़ायदा लग रहा है, जस्ट देख के मत छोड़िए, अब शुरू कर दीजिए। कभी भी आप एम्प्टी स्टमक, खाली पेट करना चाहिए, शाम हो या सुबह हो, ये दो ही टाइम में पेट एकदम एम्प्टी रहता है, तो उस टाइम में आप बैठ जाइए, शांत का प्लेस बैठ के, प्लेस में बैठ के आराम से शुरू कर दीजिए। कुछ भी नहीं है योगा तो योगा या थायराइड, योगा में थायराइड ये वो पूरा क्यूर हो जाता है। मेरे को तो क्यूर हो गया, इसलिए आपको बता रही हूँ। कब से स्टार्ट कर रहे, आज यानी कल, लिख के बताइए। और बहुत लोगों का संदेह ये है कि मैडम ये हो जाएगा, ये दस दिन में वन वीक में कंट्रोल हो जाएगा। नहीं, मैं झूठ नहीं बोलूँगी, छः महीने कम से कम लगेगा। थोड़ा लोगों को एक साल भी रह सकता है, फ्रैंकली बता रही हूँ, ठीक है ना। आप छोड़ना नहीं, विश्वास रखिए, ट्रस्ट करना है। इससे नुकसान तो कुछ नहीं है, कुछ ना कुछ फ़ायदा तो होगा ही होगा। थोड़ा विलंब हो सकता है, थोड़ा लोगों को जल्दी हो सकता है, मगर छः महीने से एक साल समझ के आप डेली प्रैक्टिस करना है। दस पंद्रह दिन, दस पंद्रह मिनट आप नॉट ओनली इस इसमें ही फ़ायदा नहीं, आपको बहुत फ़ायदा लगेंगे। ये हुआ, ये पूरा करिए आप। नॉट ओनली थायराइड, थायराइड तो जब होगा होगा, बाकी स्ट्रेस बस्टर है ये पूरा, एंड कंसंट्रेशन बढ़ता है, एक माइंड में एक पीसफुल थॉट्स भी आने लग जाता है। यकीन करिए, शुरू करिए। Let me know in the comment box. और एक अच्छा टॉपिक के साथ आपके सामने आऊँगी। तब तक अपना ध्यान रखिए, हेल्दी रहिए, टेक केयर, गुड लक।